हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। class 10th स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा खुशखबरी भी है। जैसे कि बच्चों आपको पता ही है कि नया शिक्षा नीति अब आ रही है, जिसमें class 10th और ट्वेल्थ में कई सारे चेंजेस हमें देखने को मिलेगा। अब इसी में से class 10th में एक नया नियम भी लागू किया जा रहा है, जिसमें से जो टेंथ बोर्ड में स्टूडेंट्स होंगे तो उनको फेल नहीं किया जाएगा, किसी भी स्टूडेंट्स को फेल नहीं किया जाएगा। चलिए पूरे न्यूज़ को मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि CBSE स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छी खबर आई है। CBSE बोर्ड के नए नियम के मुताबिक अब दसवीं कक्षा में कोई भी छात्र फेल नहीं होगा। कुछ नंबरों के कम होने के कारण कई बच्चे हर साल फेल हो जाते थे और उनका पूरा साल बर्बाद हो जाता था। नए फैसले के बाद उन्हें कम नंबरों के बावजूद ग्यारहवीं में प्रमोट कर दिया जाएगा। तो अब जो नया नियम लागू हो रहा है तो इस नियम के मुताबिक सभी स्टूडेंट्स को अगर उनका नंबर कम भी आता है किसी सब्जेक्ट्स में, अगर वे फेल भी होते हैं तो उनको ग्यारहवीं में प्रमोट कर दिया जाएगा। इसके लिए आप लोग को जो स्किल सब्जेक्ट्स हैं तो उसमें भी आप अगर जैसे कंप्यूटर हो गया या फिर कोई दूसरा आप स्किल सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो उनमें आप आराम से पास कर सकते हो, तो उसका नंबर ऐड करके आपको पास कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आगे लिखी हुई है, मैं यहाँ पे आप लोग को सारी चीज़ें पढ़ के भी बताऊँगा। इसमें फिर आगे दिया हुआ है कि central board of secondary education यानी CBSE स्कूलों में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी खबर आई है। दरअसल स्किल इंडिया के मकसद को ध्यान में रखते हुए CBSE बोर्ड के नए नियम बनाए हैं। इनसे छात्रों को कई सारे फायदे मिलने वाले हैं। नए नियम के मुताबिक CBSE के छात्रों को अब दसवीं की परीक्षा में फेल नहीं किया जाएगा। कई छात्र मैथ या साइंस विषयों में फेल हो जाते हैं, लेकिन अगर वे कंप्यूटर या किसी दूसरे स्किल में अच्छे हैं तो सिर्फ एक या दो विषय में अच्छे अंक नहीं होने की स्थिति में उन्हें फेल भी नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ दे दिया गया है कि यदि आप कोई भी स्टूडेंट्स हो जो कि कंप्यूटर या फिर किसी दूसरे स्किल सब्जेक्ट अगर उनका अच्छा है, तो ऐसे स्थिति में आ, किसी अगर मेन सब्जेक्ट में अगर वो फेल भी होते हैं तो उनको फेल नहीं किया जाएगा, उनको पास कर दिया जाएगा। ओके, और ऐसा इसलिए भी है ताकि छात्रों का जो साल है वो बर्बाद नहीं हो। इसके बाद आगे दिया गया है कि CBSE के इन नियमों से हुनरमंद बच्चों का साल खराब होने से बच जाएगा। कई हुनरमंद बच्चे किसी एक विषय में कमज़ोर होने के कारण फेल हो जाते थे और उनका पूरा साल बर्बाद हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। दरअसल CBSE ने अपने नियमों में कुछ बदलाव कर नए नियमों को जोड़ा है और इस नए नियम को लेकर लोग तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। इस नए नियम से बच्चे काफ़ी खुश हैं, तो वहीं कुछ टीचर और अभिभावक काफ़ी परेशान भी हैं। सो ये था बच्चों आज का ये न्यूज़। और भी इसी तरह की आप लोग को न्यूज़ में आप लेटेस्ट जो अपडेट्स आती रहती है CBSE की तरफ से, तो वो मैं आप लोग को देता रहूँगा। और एक बात मैं आप लोग को और कहना चाहूँगा कि ये जो बातें बताई गई है और ये सारी चीज़ें जो है बोली गई है वो शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा ही बताई जाती है, ठीक है। तो आ, मैं उनका सारा जो भी लाइव इंटरेक्शन करते हैं, वेबिनार होता है, तो मैं वो सारी चीज़ें देखता हूँ और मुझे सारी चीज़ें पता भी चलती है, तो वही मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जो भी लेटेस्ट अपडेट Cbse की तरफ से आते रहेंगे तो मैं आप लोग को इसी तरह से देता रहूँगा। तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.